नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UKSSSC GUIDE में। मेरा नाम है आशीष रौतेला और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कंटिन्यू करने जा रहा हूँ उत्तराखंड के ताल या फिर उत्तराखंड के झील सीरीज़ की चौथी क्लास। तो दोस्तों, इससे पहले हम उत्तरकाशी ज़िला, टिहरी ज़िला और नैनीताल ज़िले को कवर कर चुके हैं। तो इन तीनों ज़िले के लगभग लगभग सारी के सारे ताल हमने ट्रैक के माध्यम से याद कर लिए हैं। तो आज चौथी क्लास है और इसमें हम रुद्रप्रयाग ज़िले के जो ताल हैं उनको स्टोरी के माध्यम से याद करेंगे। तो आप लोगों में से अभी तक जिसने भी वो तीनों क्लासेस नहीं देखी हैं, आ, मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज़ आप जाके उन क्लासेस को देख लेना। दोस्तों, क्लास शुरू करें उससे पहले आप लोगों में से जिसने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे और इसके बगल में जो ये बेल आइकन है, जो ये घंटी है, इसको प्लीज़ प्रेस कर देना। इसके अलावा अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम और Instagram पे जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे टेलीग्राम और Instagram हैंडलर है, तो आप यहाँ पे जाके हमसे जुड़ सकते हैं। और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलो दोस्तों, आज की क्लास शुरू करते हैं। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है रुद्रप्रयाग के ताल, ठीक है। तो इसके लिए जो मैंने ट्रिक या फिर स्टोरी जो भी आप बोलो वो बनाई है, तो वो मैं आपके साथ पहले बता रहा हूँ, फिर इसको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे कि हम जिस ज़िले के ताल के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम उस ज़िले का नाम लिखते हैं। तो यहाँ पे हम रुद्रप्रयाग के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसलिए सबसे पहले हम रुद्रप्रयाग लिखेंगे। तो रुद्रप्रयाग में क्या होता है, ठीक है। तो रुद्रप्रयाग में देव तथा रिया ने नंगे पाँव से केदारनाथ की दूरी तय की, जिससे उनके पाँव में दानी, दानी मतलब छाले होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे छाले नहीं होते, तो दानी मतलब छाले हो गए। और आगे रास्ते में जब उनका गला सूख गया, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पैदल चल गए थे ना, पैदल नंगे पाँव से पैदल यात्रा कर रहे थे, तो गला तो सूखेगा ही, ठीक है। तो जिससे उनका गला सूख गया, तब उन्होंने जग से बिसुड़ी शरबत पिया और उसे फेंक दिया। उसे किसको? शरबत की पीने के बाद जग को फेंक दिया। फिर बासु के कहने पर वो चौराबाड़ी ताल के किनारे रुक गए। तो इसको एक बार हम फिर से देखते हैं। ओके, तो मैंने बोला कि रुद्रप्रयाग में देव तथा रिया ने, ठीक है, आपको ध्यान होगा मैंने एक रिया जो है वो मैंने पहले भी बताया है, ठीक है, कहाँ पे बताया है? रिया है टिहरी की। तो मैंने आपको याद होगा कि मैंने कहा था कि टिहरी में रिया तथा अप्सरा नाम की दो लड़कियां मंसूर को पसंद करती थी, ठीक है। तो रिया आएगा तो रिया सिर्फ रिया कहाँ थी? रिया टिहरी में थी। लेकिन यहाँ पे क्या है, रुद्रप्रयाग में कौन है? रुद्रप्रयाग में एक रिया है और एक इसका फ्रेंड है देव, ठीक है। तो जब देव और रिया एक साथ आएंगे तो वो कहाँ, वो रुद्रप्रयाग हो जाएगा, और जब रिया अकेली आएगी तो वो टिहरी में होगा, ठीक है। तो रुद्रप्रयाग में देव तथा रिया ने नंगे पाँव, ठीक है। तो रुद्रप्रयाग में आपको पता है केदारनाथ है, केदारनाथ मंदिर है। तो केदारनाथ की जो दूरी है वो लगभग 18-19 किलोमीटर की दूरी है। तो कई लोग बहुत ज़्यादा मतलब जिनके अंदर श्रद्धा होती है तो वो उस दूरी को ना नंगे पाँव से भी तय करते हैं। तो देव तथा रिया ने क्या किया, केदारनाथ की दूरी को नंगे पाँव से तय की, ठीक है। तो नंगे पाँव से केदारनाथ की दूरी तय की, ठीक है, क्या तय की? दूरी।
जिससे क्या हो गया, जिससे उनके पाँव में दानी हो गई, ठीक है? क्या हो गया, दानी। तो छोटे छोटे दानी दानी नहीं बोलते हम, जैसे जब पाँव में छाले होते हैं, आपने कभी नोटिस किया होगा कि जब आप बहुत ज़्यादा चल जाते हो कहीं पे या बहुत ज़्यादा कुछ वर्क करते हो तो आपके पाँव में छोटे छोटे छाले हो जाते हैं, तो उन छालों को छोटे छोटे दानी बोल सकते हैं आप, ठीक है? तो जिससे उनके पाँव में क्या हो गया, दानी हो गए, ठीक है? और आगे रास्ते में जब उनका गला सूख गया, क्योंकि वो पैदल रास्ता चल रहे थे, पैदल चल रहे थे तो गला तो सूखेगा ही, ठीक है, गर्मियों में चल रहे थे वो, तो जब रास्ते में आगे उनका गला सूखा तो तब उन्होंने जग से बिसुड़ी शरबत पिया, ठीक है? तब उन्होंने तब उन्होंने जग से बिसुड़ी शरबत पिया। किससे पिया? जग। वो ना जैसे बॉटल रखते हैं ना हम अपने साथ में पानी की बॉटल रखते हैं जब जाते हैं, तो उन्होंने ना पानी का एक जग रख, मतलब एक जग रखा हुआ था, उसमें शरबत थी, और शरब, शरबत का नाम क्या था? शरबत का नाम था बिसुड़ी शरबत, ठीक है? ध्यान रखना है कौन सी शरबत, एक अलग प्रकार की शरबत थी ये बिसुड़ी शरबत, इससे ना थकान मिट जाती थी। तो उन्होंने जग से बिसुड़ी शरबत पी। तो मैंने बोला था कि उन्होंने जग से बिसुड़ी शरबत, बिसुड़ी शरबत पिया और उसे फेंक दिया, ठीक है? किसको फेंक दिया? वो जो जग था ना, बिसुड़ी शरबत पीने के बाद उस जग को फेंक दिया। फिर क्या होता है, उनके साथ एक बासु भी चल रहा था। फिर बासु के कहने पर, ठीक है, एक लड़के का नाम था बासु, जो उनके साथ साथ चल रहा था, उनका गाइड मान सकते हो आप इसको। फिर बासु के कहने पर वे ना चौराबाड़ी ताल के किनारे रुक गए। तो किसके किनारे रुक गए वो? चौराबाड़ी ताल के किनारे। तो दोस्तों ये थी ट्रिक। अब मैं बताता हूँ आपको कि इस ट्रिक में या इस स्टोरी में कौन-कौन से ऐसे कीवर्ड्स हैं जिनसे क्या है, जिनसे ताल हैं। ओके, तो पहला था रुद्रप्रयाग में देव तथा रिया ने, ठीक है, तो देव तथा रिया, तो देव तथा रिया से क्या हो जाएगा, इससे हो जाएगा देवरिया ताल। तो देव भी आ रहा है इसमें, देखो देव आ रहा है और रिया भी आ रहा है, तो देव और रिया एक साथ आ रहे हैं ना, तो ये क्या हो जाए देवरिया ताल। तो देवरिया ताल कहाँ है, ये है आपका रुद्रप्रयाग में, ठीक है। और पुराणों में इस ताल को ना इंद्र सरोवर कहा जाता था। तो प्रश्न आएगा कि पुराणों में किस ताल को इंद्र सरोवर कहा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा क्या, देवरिया ताल। और ये कहाँ है, ये रुद्रप्रयाग जिले में है। तो रुद्रप्रयाग में देव तथा रिया ने नंगे पांव से, तो पांव से क्या याद करेंगे हम, तो पांव से याद करेंगे हम पैया ताल। तो पौ से पांव, पौ से पैया, ठीक है, ध्यान रखना। ये थोड़ा सा अलग है, मतलब जो कीवर्ड्स है उससे थोड़ा हटके है, बट आप फिर भी इसको याद कर सकते हो। तो पांव से क्या क्या याद करेंगे, पैया ताल, ठीक है। तो पैया ताल कहाँ है, यह है रुद्रप्रयाग में। तो मैंने बोला कि रुद्रप्रयाग में देव तथा रिया ने नंगे पांव से केदारनाथ की दूरी तय की। तो दूरी से क्या हो जाएगा, दूरी से हो जाएगा दिदुरी ताल, ठीक है। तो दिदुरी ताल कहाँ है, दिदुरी ताल भी हमारा है कहाँ पे, रुद्रप्रयाग में। अब इसके बाद है जब उन्होंने नंगे पाँव, नंगे पाँव से केदारनाथ की दूरी तय की, तो उसके बाद क्या हो गया, बहुत ज़्यादा पैदल चलने के कारण क्या हो गया, उनके पाँव में थोड़े छाले हो गए। तो छालों को क्या हमने क्या बोला था, दानी बोला था, छोटी छोटी दानी हो गई। तो दानी से क्या याद करेंगे हम, दानी से याद करेंगे हम बधानी ताल। तो दानी आ रहा है ना, देख दानी बधानी बधानी दानी राइम कर रहा है ना, तो दानी से हो जाएगा बधानी ताल। और ये बधानी ताल कहाँ है, ये रुद्रप्रयाग में है। और रुद्रप्रयाग के प्रॉपर कहाँ है ये, ये जखोली में है। जो बाकी ताल है ना वो आपके ऊखीमठ और गुप्त काशी साइड है, मतलब वो केदारनाथ वाली लाइन पे, ठीक है, मंदाकिनी वैली आप बोल सकते हो, या फिर आ, उसी के आसपास कहीं।
लेकिन जो ये बधानी ताल है ना, ये जखोली में है, ठीक है। तो जखोली में जो लस्तर गाड़ आती है, एक छोटी सी नदी है, ठीक है, लस्तर नदी, उसके आसपास ही है ये कहीं, ठीक है, जखोली में। अच्छा, इसके बारे में जो ये बधानी ताल है, इसके बारे में एक चीज़ है कि यहाँ पे लाल, सफ़ेद तथा काली मछलियों का ता, ताल है। मतलब ये जो ताल है इसमें लाल, सफ़ेद और काली मछलियाँ मिलती है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो प्रश्न आ जाएगा कि रुद्रप्रयाग के किस ताल में लाल, सफ़ेद तथा काली मछलियाँ मिलती हैं, तो हो जाएगा बधानी ताल, ठीक है, जो कि रुद्रप्रयाग के जखोली में स्थित है। इसके बाद है, तो जब मैंने कहा कि ये लोग आ, उसके बाद क्या हुआ था कि आ, इन्होंने केदारनाथ की दूरी तय कर ली थी। इसके बाद क्या हो गया कि ज़्यादा पैदल चलने के कारण इनका गला सूख गया, ठीक है। सूखता नहीं है जब हम बहुत ज़्यादा पैदल चलते हैं तो डिहाइड्रेशन की वजह से क्या हो जाता है, इनका गला सूख गया था। तो सूख से क्या हो जाएगा, गला सूख गया था ना, तो सूख से क्या हो जाएगा, सूख से हो जाएगा सुखदी ताल, ठीक है। तो सुखदी ताल कहाँ है, सुखदी ताल भी रुद्रप्रयाग में स्थित है। अब एक एक ताल है सुखताल, ये कहाँ है, ये है चमोली में, और एक है सुखदी ताल, ठीक है। तो सुखदी ताल आएगा तो ये हो जाएगा रुद्रप्रयाग में, और सुख ताल आएगा ये हो जाएगा चमाल चमोली में। इसको कैसे याद करेंगे, देखो, अच्छा रुद्रप्रयाग अगर मैं इसको लिखूं तो रुद्रप्रयाग, ठीक है, ये या है, तो ऐसे लिखेंगे हम इसको, ठीक है, रुद्रप्रयाग, ओके। तो देखो सुखदी में क्या है, एक दो तीन, और सुखताल में क्या है, एक दो, ठीक है। तो इसमें भी एक दो है, इसमें तीन है, मतलब अक्षर, ठीक है। तो जिसमें कम अक्षरों वाला जो होगा ना, वो कम अक्षरों वाले के साथ जाएगा। तो अगर कभी भी रुद्रप्रयाग और चमोली में कंफ्यूजन होगा ना, तो चमोली में तीन अक्षर हैं और रुद्रप्रयाग में कितना है, इसमें पांच अक्षर हैं। तो कम वाला कम के साथ जाएगा, ज़्यादा वाला ज़्यादा के साथ जाएगा। आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हो। तो सुखताल कहाँ हो जाएगा, सुखताल हो जाएगा चमोली में, और सुखदी ताल कहाँ है, ये रुद्रप्रयाग में है। तो इनका जब गला सूख गया था तो सूख से क्या हो जाएगा, सूख से हो जाएगा सुख सुखदी ताल, ठीक है। तो जब इनका गला सूख गया था तो इन्होंने उसके बाद क्या किया, जग से बिसुड़ी नाम की शरबत पी थी। तो जग से क्या हो जाएगा, जग से हो जाएगा जग्या ताल, ठीक है। तो जग्या ताल कहाँ है, जग्या ताल है रुद्रप्रयाग में। आरपीजी मतलब रुद्रप्रयाग को ही शॉर्ट में लिखते हैं, ठीक है। तो जग से क्या हो जाएगा, जग्या ताल, ये है रुद्रप्रयाग में। तो जग से क्या किया था इन्होंने, बिसुड़ी नाम की शरबत पी थी, ठीक है। तो बिसुड़ी से क्या हो जाएगा, बिसुड़ी ताल, ये भी कहाँ है, ये भी है रुद्रप्रयाग में। और शरबत से क्या हो जाएगा, शरबत से हो जाएगा शरवदी ताल, ठीक है। और ये जो शरवदी ताल है ना, इसके बहुत सारे नाम हैं, मतलब दो तीन नाम है इसके। तो शरवदी ताल को ही चौराबाड़ी ताल भी बोलते हैं और इसी को ही गांधी सरोवर भी बोलते हैं। गांधी सरोवर क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे ना इस ताल में महात्मा गांधी की जो आ, मतलब जो अस्थियाँ वगैरह है ना, उनको विसर्जित किया गया था, ऐसा बोलते हैं। तो इस वजह से इस ताल को ही गांधी सरोवर भी बोलते हैं, चौराबाड़ी ताल भी बोलते हैं और शरवदी ताल भी बोलते हैं, ठीक है। और ये वही चौराबाड़ी, ये वही ताल है जिसके कारण क्या हुआ था कि जिसके टूटने के कारण क्या हुआ था कि दो हज़ार तेरह में क्या हुआ था, केदारनाथ आपदा आई थी, ठीक है। तो कौन सा ताल है वो? वो चौराबाड़ी ताल, शरवती ताल या फिर गांधी सरोवर, इन तीनों में से कुछ भी बोलो। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखनी, ये तो हो गया हमारा क्या, ये तो हो गया हमारा चौराबाड़ी ताल। इसके अलावा एक अन्य है, वो है चंद्रबाड़ी ताल, ठीक है। ये क्या है, ये है चौराबाड़ी और ये क्या है, ये है चंद्रबाड़ी। तो चंद्रबाड़ी ताल कहाँ है, ये हो जाएगा देहरादून में। तो चंद्रबाड़ी ताल तो है देहरादून में, लेकिन चौराबाड़ी ताल कहाँ है, ये हो जाएगा हमारा कहाँ, रुद्रप्रयाग में, ठीक। अच्छा, इसके बाद क्या हो गया, इन्होंने जब बिसुड़ी शरबत पीना, उसके बाद इन्होंने क्या किया, इन्होंने उसको फेंक दिया। किसको फेंक दिया उन्होंने, उस जग को फेंक दिया। तो फेंक से क्या हो जाएगा, फेंक से हो जाएगा भेंक, ठीक है। तो फेंक भेंक मिलता जुलता आ रहा है नाम, तो फेंक से हो जाएगा भेंक ताल। तो फेंक से क्या हो जाएगा, फेंक से हो जाएगा भेंक ताल। और ये भेंक ताल कहाँ है, ये भी रुद्रप्रयाग में है। और भेंक ताल की एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसका जो आकार है ना वो अंडाकार है, ठीक है। तो प्रश्न आएगा कि किस ताल का आकार अंडाकार है, तो वो हो जाएगा भेंक ताल का। यहाँ पे एक चीज़ मैंने नोट करके लिखी हुई है क्योंकि ये ध्यान देने योग्य बात है। अगर आपका भेंक ताल आएगा तो भेंक ताल कहाँ हो जाएगा, ये हो जाएगा रुद्रप्रयाग में, ठीक है। और अगर भेंकल ताल आएगा ना तो भेंकल ताल कहाँ हो जाएगा, भेंकल ताल है चमोली में। इसके बाद आता है कि उन्होंने जब उसको फेंक दिया था, उस जग को फेंक दिया था, और बासु के कहने पे वो चौराबाड़ी ताल पे रुक गए थे। तो बासु, ठीक है, तो बासु लड़के का नाम था। तो बासु से क्या हो जाएगा, बासु से हो जाएगा बासुकी ताल, ठीक है। तो बासुकी ताल कहाँ है, बासुकी ताल ये रुद्रप्रयाग और टिहरी दोनों में है, क्योंकि बासुकी ताल क्या है, रुद्रप्रयाग और टिहरी के बॉर्डर में है। तो देखो जो बॉर्डर लाइन होती वो तो हमने अपने हिसाब से चेंज कर रखी, अब ताल तो पहले से रहा होगा, पहले तो कोई बॉर्डर वॉर्डर नहीं था। तो बासुकी ताल का जो ज़्यादातर एरिया है ना वो आता है रुद्रप्रयाग में, और थोड़ा बहुत एरिया आता है इसका कहाँ, टिहरी में। तो अगर ऑप्शन में रुद्रप्रयाग और टिहरी दोनों होगा ना तो आप रुद्रप्रयाग को आंसर मानोगे, और अगर रुद्रप्रयाग नहीं होगा ऑप्शन में तो तब हमारा आंसर टिहरी हो जाएगा। तो ध्यान रखा बासुकी ताल कहाँ है, अगर रुद्रप्रयाग आएगा तो रुद्रप्रयाग को मारेंगे और टिहरी को आएगा तो टिहरी को। और इसका जो रंग है ना वो लाल रंग का होता है इसमें जल, ठीक है। तो बासुकी ताल का जल जो है वो लाल रंग का जल है। आई होप आपको अभी तक समझ में आ गया होगा। फिर भी हम एक बार फिर से इसको रिपीट करते हैं स्टोरी को। चलो एक बार पुनः रिवीजन करते हैं। तो ट्रिक क्या है, स्टोरी क्या है, तो स्टोरी है रुद्रप्रयाग में देव तथा रिया ने नंगे पाँव से केदारनाथ की दूरी तय की, जिससे उनके पाँव में दानी, जिससे उनके पाँव में दानी हो गए, ठीक है। तो देव तथा रिया से मैंने क्या बोला था, देवरिया ताल। पाँव से क्या बोला था मैंने, पैया ताल। दूरी से क्या बोला था मैंने, दिदुरी ताल। दानी से क्या बोला था मैंने, बदानी ताल, ठीक है। ये यहाँ तक हो गया। तो दानी और दानी मतलब छाले हो गए थे। तो आगे रास्ते में जब उनका गला सूख गया तब उन्होंने क्या किया, जग से बिसुड़ी शरबत पिया।
तो गला जब सूख गया था तो सूख से क्या हो जाएगा? सूख से हो जाएगा सुखदी ताल। तो जग से क्या हो जाएगा? जग से हो जाएगा जगिया ताल। तो बिसुड़ी से क्या हो जाएगा? बिसुड़ी से हो जाएगा बिसुड़ी ताल। बिसुड़ी शरबत पिया, तो शरबत से क्या हो जाएगा? शरबत से हो जाएगा शरवदी ताल, चौराबाड़ी ताल या फिर गांधी सरोवर, तीनों एक ही का नाम है। और उसे फेंक दिया, तो किसको फेंक दिया था? जग को फेंक दिया था। तो फेंक से क्या हो जाएगा? फेंक से हो जाएगा भेंक ताल। तो मैंने कहा था भेंक ताल है रुद्रप्रयाग में, और भेकल ताल कहाँ है? ये हो जाएगा चमोली में। फिर बासु के कहने पर इन्होंने ये चौराबाड़ी ताल के किनारे रुके, तो बासु से क्या हो जाएगा? बासु की ताल हो जाएगा। और चौराबाड़ी ताल तो मतलब शरवदी ताल और चौराबाड़ी ताल एक ही है, लेकिन मैंने स्टोरी में अलग से इसलिए लिखा हुआ क्योंकि स्टोरी में अलग अलग से आएगा तो आपको फिर याद हो जाएगा, मतलब इससे नुकसान नहीं होगा, फ़ायदा ही होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये थी रुद्रप्रयाग जिले के जो ताल हैं उनकी सीरीज़, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताया करो कि ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही है या नहीं आ रही है, क्योंकि अगर आप कमेंट में बताओगे तो इससे क्या होता है कि मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं बाकी की जो सीरीज, बाकी ये जो सीरीज़ है ना उसके जो बाकी के ज़िले हैं उसको भी कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और नए हो या फिर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो फिर इसी के साथ मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।